हेलो स्टूडेंट्स, आपकी इंग्लिश की वर्कशीट नंबर 85 आपकी फर्स्ट फ्लाइट बुक के चैप्टर Sermon at Benaras पर बेस्ड है। आपको उस चैप्टर का एक एक्सट्रैक्ट दे रखा है जिस पर बेस्ड कुछ क्वेश्चंस आपसे पूछे गए हैं। सबसे पहले हम उस एक्सट्रैक्ट को पढ़कर उसे समझ लेते हैं। The Buddha said, जो भगवान बुद्ध हैं उन्होंने कहा, the life of mortals in this world is troubled. Mortals कौन होते हैं? जो नश्वर होते हैं, जो कि जिसका कि एक ना एक दिन जिसका अंत होना निश्चित है, उसे मॉर्टल बोलते हैं, जिसे हिंदी में नश्वर बोला जाता है। कि मॉर्टल्स की जो लाइफ होती है वो ट्रबल्ड होती है, प्रॉब्लम से भरी हुई होती है, ब्रीफ होती है, बहुत छोटी होती है, एंड कंबाइंड विद पेन, और दर्द से भरी हुई होती है। For there is not any means by which those that have been born can avoid dying. कोई भी ऐसा तरीका नहीं है जिसके द्वारा कि जो पैदा हुए हैं वो मृत्यु को क्या कर सके, अवॉइड कर सके, मृत्यु को रोक सके। आफ्टर रीचिंग ओल्ड एज, जब हम ओल्ड एज तक पहुंच जाते हैं, there is death, उसके बाद मृत्यु होती है। Of such a nature are living beings. Living beings इसी नेचर के हैं, यही प्रकृति होती है लिविंग बींग्स की। लिविंग बींग्स मीन्स जो जिंदा, सजीव वस्तु होती हैं, जो जिंदा लोग होते हैं। As ripe fruits are early in danger of falling, जिस तरह से उन्होंने एग्जाम्पल दिया भगवान बुद्ध ने कि राइप फ्रूट मीन्स पके हुए जो फल होते हैं, they are early in danger of falling, उनके गिरने का जो खतरा होता है वो जल्द ज़्यादा होता है। So mortals when born are always in danger of death. So जो मॉर्टल्स होते हैं, जो नश्वर लोग होते हैं, जब एक बार उनका जन्म हो जाता है, इंसानों का जन्म हो जाता है, they are always in danger of death, हमेशा उनको मृत्यु का खतरा बना रहता है। As all earthen vessels, earthen vessels क्या होते हैं? मिट्टी के बर्तन। अर्दन वेसल्स मीन्स मिट्टी के बर्तन। जो अर्दन वेसल्स होते हैं मेड बाय पॉटर, जो कुम्हार जिसे बनाता है, they end in being broken, वो हमेशा एक ना एक बार तो टूट कर ही वो ख़त्म होते हैं। So is the life of mortal. इसी तरह से जो मॉर्टल्स लोग होते हैं, जो नश्वर लोग होते हैं, उनकी लाइफ भी मिट्टी के बर्तनों की तरह और पके हुए फलों की तरह होती है, अर्दन वेसल्स और ripe fruits. Both young and adult, चाहे यंग हो चाहे एडल्ट हो, बड़ा हो चाहे छोटा हो, both those who are fool, चाहे कोई बेवकूफ़ हो, फूल हो, मूर्ख हो, या those who are wise, चाहे कोई बुद्धिमान हो, all fall into the power of death, सब मृत्यु के चंगुल में आते हैं, मृत्यु का सब शिकार होते हैं। All are subject to death, सबकी मृत्यु होती है। Of those who overcome by death depart from life, a father, जो, जिस, जिस पे भी मृत्यु का, जो जिस पे भी मृत्यु अपना शिकंजा कसती है, ओवरकम बाय डेथ, वो इसको छोड़कर उन्हें मतलब होता है जाना पड़ता है। अब फादर विसन, एक पिता अपने बेटे को नहीं बचा सकता। Not kinsman, kinsman का मतलब होता है सगे संबंधी, रिश्तेदार। किंसमैन अपने रिलेशंस को नहीं बचा सकते, अपने रिश्ते, रिश्तों को नहीं बचा सकते। मार्क, मार्क मीन्स एक आपको सावधान करते हुए, जैसे कि एक्सक्लेमेशन मार्क लगा है यहाँ पे, एक सावधान करते हुए बोला गया है, ध्यान दीजिए, mark While relatives are looking on जो रिलेटिव्स होते हैं वो देख रहे होते हैं लेमेंटिंग का मतलब होता है वो रो रहे होते हैं, वो शिकायत कर रहे होते हैं, दुखी होते हैं, दुख में खोए हुए होते हैं। One by one mortals are carried off तो उन, उनके सामने जो मॉर्टल जो मरा हुआ व्यक्ति होता है उसका शरीर ऐसे लेके जाया जाता है जैसे किसी ऑक्स को, किसी बैल को स्लॉटर करने के लिए, काटने के लिए लेके जाया जाता है। Ox that is led to the slaughter. So the world is afflicted with death and decay. ये दुनिया में डेथ, मृत्यु और डीके का मतलब होता है विनाश होना, नाश होना। इस दुनिया में डेथ और डीके तो होते ही हैं। Therefore the wise do not grieve, तो लेकिन इसलिए जो बुद्धिमान होते हैं वो ग्रीव नहीं करते, वो दुख नहीं मनाते। Knowing the terms of the world, उन्हें पता है इस दुनिया की क्या टर्म्स हैं, क्या शर्तें हैं। यहाँ पर डेथ और डीके होना ही होना है। Not from weeping, not from grieving will anyone obtain peace of mind. चाहे आप वीप रो लीजिए, चाहे आप ग्रीव कर लीजिए, दुख मना लीजिए, आपको रोने से, दुख मनाने से पीस ऑफ माइंड, मन की शांति आपको नहीं मिलेगी। ऑन the contrary, बल्कि यदि आप रोते रहेंगे, दुख मनाते रहेंगे, ऑन the contrary उसके उल्टा क्या होगा, his pain will be greater, जो उसका दर्द है वो बढ़ जाएगा, and his body will suffer, और उसका शरीर सफ़र करेगा, उसके शरीर को नुकसान पहुंचेगा। He will make himself sick and pale, रो रो कर दुखी होकर खुद को बीमार कर लेगा, पेल कर लेगा, मीन्स कमज़ोर कर लेगा, पीला पड़ जाएगा। Yet the dead are not saved by his lamentations, जबकि उसके लेमेंटेशंस करने से, उसके दुखी होने से, उसके शिकायत करने से जो मृत्यु को प्राप्त हो गए हैं, जो डेड हैं, वो बच नहीं सकते। He who seeks peace should draw out the arrow of lamentations. यदि आपको शांति चाहिए, पीस चाहिए, तो आपको एरो का मतलब जैसे तीर होता है, तो आपको लेमेंटेशंस, लेमेंटेशन मीन्स दुखों का शिकायत करने का, कंप्लेंट मतलब शिकायत करना, ग्रीफ मीन्स दुखों का, इन सब चीज़ों को लेमेंट करने को, कंप्लेंट करने को, ग्रीफ करने को आपको क्या कर देना चाहिए, अपने जीवन से निकाल देना चाहिए एक तीर की तरह। He who has drawn out the arrow, जिसने इस तीरों को निकाल दिया है, किन एरोज की बात कर रहे हैं ये, लेमेंटेशंस की। लेमेंटेशन मीन्स दुखी होना, दुखी होकर कंप्लेन करना, कंप्लेन करना, शिकायत करना। ग्रीफ मीन्स, ग्रीफ का मीनिंग भी दुख मनाना होता है। He will be composed will obtain peace of mind, उसको क्या मिलेगा, मन की शांति मिलेगी, जिसने इन सब चीज़ों से छुटकारा पा लिया है। He who has he who has overcome all the sorrow, जिसने सारे सॉरोज को ओवरकम कर लिया, सब सारे दुखों से मुक्ति पा ली, will become free from sorrow, जो वही दुखों से मुक्त होगा, जिसने सारे सॉरो पर काबू पा लिया है, सारे दुखों को जिसने सुख और दुख को एक समान समझ लिया, वही वाकई में सॉरो से फ्री होगा एंड बी ब्लेस्ड, और उसी को ही, वही ब्लेस्ड मीन्स वही, उसी को ही ईश्वर का आशीर्वाद प्राप्त होगा और वही व्यक्ति प्रसन्न होगा, खुश होगा। अब इस एक्सट्रैक्ट पर बेस्ड आपसे कुछ क्वेश्चंस पूछे गए हैं। जो आपका पहला क्वेश्चन है वो है, Buddha has compared the life of mortals. जो बुद्धा है, भगवान बुद्ध हैं, उन्होंने मॉर्टल्स की लाइफ को, मॉर्टल्स यानी कि जो नश्वर हैं, उसकी लाइफ को किससे कंपेयर किया गया है। आपको चार ऑप्शन दे रखे हैं। The first option A is wise and fool, बुद्धिमान और मूर्ख। सेकंड ऑप्शन है पके हुए फल और अर्दन वेसल्स, मिट्टी के बर्तन। थर्ड ऑप्शन है रॉटन फ्रूट, सड़े हुए फल और मिट्टी के बर्तन। एंड फोर्थ है पीस और पेन, शांति और दर्द से। तो इसका आंसर है लाइफ को मॉर्टल्स को उन्होंने कंपेयर किया गया है पके हुए फूलों, फ्रूट से, पके हुए फलों से और अर्दन वेसल्स से, मिट्टी के बर्तनों से। इसका आंसर है सेकेंड। अब हम कर, आते हैं क्वेश्चन नंबर टू पर। The word lamenting, word lament का मीनिंग होता है शिकायत करना, दुखी होना। इनमें से चार आपको ऑप्शन दे रखे हैं, कौन सा वर्ड लेमेंटिंग के, लेमेंटिंग से मिलता जुलता नहीं है एक्सट्रैक्ट के अकॉर्डिंग, एज पर एक्सट्रैक्ट आपके इस पैराग्राफ के अकॉर्डिंग। तो सौरो, सौरो मतलब दुख होता है, तो ये भी मिलता जुलता है। ग्रीविंग मतलब भी दुख मनाना होता है। मॉर्निंग का मतलब होता है शोक मनाना। तो यहाँ पर चेयरिंग है, चेयरिंग तो होता है खुश होना, तो जो लेमेंटिंग का मीनिंग नहीं है वो है चेयरिंग। फिर है क्वेश्चन नंबर थ्री पर हम आते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री में पूछ रखा है अकॉर्डिंग टू the chapter, इस चैप्टर के अकॉर्डिंग क्या मैसेज दिया जा रहा है, डेथ के बारे में क्या मैसेज दिया जा रहा है। आपको पहला ऑप्शन दे रखा है कि जो डेथ होती है वो इनएविटेबल होती है। इनएविटेबल, इनएविटेबल का मतलब होता है जिसे हम अवॉइड नहीं कर सकते, ऐसी चीज़ जिसको होना ही होना निश्चित है, जिसको हम अवॉइड नहीं कर सकते। सेकंड है it is inscrutable kind of suffering. Inscrutable का मीनिंग होता है जिसे समझा नहीं जा सकता, जो बहुत, जो बहुत ही समझ, कोई जिसको समझ नहीं सकता, कोई इसे कॉम्प्रिहेंड ही नहीं कर सकता, उस तरह की एक तरह का सफरिंग है डेथ। थर्ड है डेथ स्पेयर्स नन, स्पेयर नहीं करती, डेथ किसी को भी नहीं बख्शती, किसी को भी नहीं छोड़ती। ये तीनों ही जो ऑप्शन है वो करेक्ट लग रहे हैं इस एक्सट्रैक्ट के अकॉर्डिंग, तो इसलिए हमारा जो ऑप्शन डी है ऑल the above, ये आंसर होगा हमारे क्वेश्चन नंबर थ्री का। तो answer for the question number three is D part all the above. Now अब आपसे कुछ क्वेश्चंस पूछे हैं। पहला क्वेश्चन है जो आपको थर्टी टू फोर्टी वर्ड्स में जिसका आंसर देना है, what according to Buddha should one do to attain peace. अगर हमें पीस, शांति को प्राप्त करना है तो हमें क्या करना चाहिए? तो बुद्धा जी, बुद्धा गॉड के according, according to Buddha people who do not complain और लमेंट, जो लोग कंप्लेन नहीं करते, लमेंट नहीं करते अपने लॉस के ऊपर, अपने नुकसान के ऊपर, और those who do not get distressed, जो डिस्ट्रेस नहीं होते, दुखी नहीं होते विद the pen, दर्द के कारण, सफरिंग के कारण, डेथ के कारण, एंड ऑलवेज रिमेन काम, हमेशा शांत और कंपोज रहते हैं। काम एंड कंपोज मीन्स हमेशा वो शांत और संतुष्ट रहते हैं, उन्हीं को पीस ऑफ माइंड मिलता है, उन्हीं को मन की शांति प्राप्त होती है। Now we come to question number two. Question number two आपका लॉन्ग क्वेश्चन है, इसका आंसर आपको हंड्रेड टू वन ट्वेंटी words में देना है। क्वेश्चन नंबर टू है what great truth about life does Buddha want to teach in this chapter. भगवान बुद्ध ने इस चैप्टर में जीवन के, जीवन की किस ट्रुथ को, किस सच्चाई को इस चैप्टर में एक्सप्लेन किया है, और उनकी जो टीचिंग्स हैं वो आज के कॉन्टेक्स्ट में, आज के जीवन के कॉन्टेक्स्ट में किस तरह से रेलिवेंट है। रेलिवेंट मीन्स किस तरह से वो उपयोगी है, किस तरह से वो इंपॉर्टेंट है। अब इसका आंसर हम लिखेंगे कि भगवान बुद्ध ने पहले मैसेज क्या दिया है। उन्होंने मैसेज दिया है पर्सनल लॉस, यदि हमारा कोई नुकसान हो जाता है, ये पार्ट एंड पार्सल है। पार्ट एंड पार्सल का मतलब होता है हमारे जीवन का बहुत बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा। तो personal loss part and parcel of the life, they are हमारे जीवन का पार्ट एंड पार्सल है। इंस्टेड ऑफ वेलिंग, वेलिंग मतलब रोना, क्राई करना, उन पर रोने की बजाय we should move on in life, हमें जीवन में आगे बढ़ना चाहिए। Death and suffering are the part and parcel of life. Death और सफरिंग हमारे जीवन का एक पार्ट एंड पार्सल मीन्स बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा है जिसे हम अलग नहीं कर सकते। None can avoid this truth, इस सच्चाई को हम अवॉइड नहीं कर सकते। This message about life has been given in this chapter, इस चैप्टर में ये मैसेज दिया गया है। अब these teaching are relevant in today's context. हाँ, हम मानते हैं कि ये टीचिंग जो ये शिक्षा है ये रेलिवेंट है आज के कॉन्टेक्स्ट में, आज के परिवेश में ये रेलिवेंट है, ये इंपॉर्टेंट है। इन मॉडर्न टाइम में people do not understand this truth, they will be under stress. अगर आज के समय में लोग इस सच्चाई को नहीं समझते हैं तो वो सब स्ट्रेस में आ जाएंगे। They should learn to remain calm. हमें क्या सीखना चाहिए? शांत रहना, कंपोज रहना सीखना चाहिए इन एवरी सिचुएशन, हर तरह की परिस्थिति में। If we grieve our pain, अगर हम दुख, दुख को हम मनाएंगे, अगर हम शोक मनाते रहेंगे, ग्रीव करते रहेंगे, तो हमारा जो पेन है वो क्या हो जाएगा? ग्रेटर हो जाएगा। हमारा दर्द हमारे दुखी होने से और ज़्यादा बढ़ जाएगा। In the modern stressful and competitive world, आज का जो जीवन है बहुत ज़्यादा स्ट्रेसफुल है, तनावपूर्ण है, बहुत ज़्यादा कॉम्पिटिटिव वर्ल्ड में हम जी रहे हैं। We can only attain peace of mind, हमें पीस ऑफ माइंड तभी मिलेगा by not lamenting over our loss. अगर हम अपने लॉस पर शिकायत ना करें, रोए ना, और by accepting the reality of life, और जीवन की सच्चाई को हम एक्सेप्ट करें, तभी हम पीस ऑफ माइंड को अटेन कर सकते हैं। तो भगवान बुद्ध की जो टीचिंग्स हैं वो आज की कॉन्टेक्स्ट में भी बहुत ज़्यादा क्या है, रेलिवेंट है। तो ये आपका hundred to one twenty words का ये लॉन्ग क्वेश्चन का आंसर इस तरह से हम लिख सकते हैं। तो आपकी जो, अ, Sermon at Benaras चैप्टर पर बेस्ड जो आपकी वर्कशीट 85 है, जिसमें, अ, गौतम बुद्ध का जो सरमन था उस पर बेस्ड कुछ क्वेश्चंस आपसे पूछे गए हैं, ये यहाँ पर आकर कंप्लीट हो जाती है।